सभी लोगों को शुभ संध्या। आज बसंत पंचमी की आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामना। आज हम लोग दो तरह से आज के गुप्त नवरात्रि के दिवस को मनाएँगे। पहला तो आज हम लोग जो चतुर्थी देवी हैं, चौथी देवी हैं, उनका ध्यान करेंगे और बसंत पंचमी के रूप में माँ सरस्वती का भी हम लोग उनकी ऊर्जा को भी धारण करेंगे। आज जो हम लोगों को ध्यान करना है, वह महा दस विद्या की चौथी देवी भुवनेश्वरी देवी है। भुवनेश्वरी देवी से सभी परिचित होंगे क्योंकि वो बड़ी सरल, सहज और हम आम लोगों की देवी हैं। उनके वो घर घर में विराजती हैं। भुवनेश्वरी देवी कौन है? हम सभी लोग उनको बहुत सहजता में जानते हैं। माँ दुर्गा के रूप में भी वो पूजी जाती हैं। और भुवन धारणी, भुवन को जिसने धारण कर रखा है, पूरी जगत को जिसने धारण कर रखा है, वह भुवन धारणी भुवनेश्वरी है। और वह कौन है? वह शिव की पार्वती है। तो पार्वती ही भुवनेश्वरी है। भुवनेश्वरी की बिल्कुल एकदम शुद्ध सात्विक स्वरूप है। वह संपूर्ण भुवन की अधीश्वरी है तो सारे भुवन की, यानी सृष्टि में जो कुछ भी है, उनसे हम मांगे तो वो उन्हीं की रानी है तो उनसे हमें मिल जाएगा। यानी संसार से जो कुछ भी चाहिए, वह सब उनके आराधना से मिल जाती। वह सहजता से और वो सरल है। माँ है, आधार है वो तो जब आधार ही है तो सभी के आधार को थामी रहती हैं। वो धरती हैं तो सभी को वो धारण की हुई रहती हैं। इस भुवन की ईश्वरी होने के नाते उनका आकाश, पताल, धरती सब कुछ उनका है और सब कुछ उनका है तो उनका अगर हम उनको अपना लेते हैं तो उनका सब कुछ हमारा हो जाता है। तो ये दस महाविद्या की सबसे सरल, सहज और समृद्ध करने वाली देवी। इसमें न कोई तामझाम है, न किसी प्रकार की कोई भी, बस आप उनका नाम लिए और आपका आधार तैयार हो गया। उनका ध्यान किए और आपका आधार तैयार हो गया। तंत्र में भुवनेश्वरी के मंत्र को प्रणव कहते हैं। जैसे वैदिक प्रणव ओम है, वैसे ही तांत्रिक प्रणव भुवनेश्वरी का बीज मंत्र है। मंत्र, यह इनका जो बीज मंत्र है, इस बीज मंत्र को जितने तांत्रिक मंत्र होते हैं, जैसे हम लोग वैदिक मंत्र में ओमकार लगाकर ओम के लगाकर ओम नमः शिवाय बनाते हैं, ओम लगाकर हम लोग ओम रामाय नमः बनाते हैं, नाम के साथ हम प्रणव लगा देते हैं और वो मंत्र बन जाता है। तंत्र में तांत्रिक प्रणव भुवनेश्वरी का बीज मंत्र होता है। तो भुवनेश्वरी का क्या हो कि वो आधार है और तंत्रोक्त में वह प्रणव है। किसी भी नाम के साथ वह बीज मंत्र लगाकर हम वहाँ पर सहजता से मंत्र बना लेते हैं। अब उनका दस महाविद्या के महत्व को आप जानते ही हैं। चौथी देवी जो है तो हम उनके स्वरूप को, चूँकि हमें उनका ध्यान आज करना है तो हम उनके स्वरूप को, उनके ध्यान को जान लें कि वह क्या है। उनके देख ले एक बार कि वह कौन है। ये देख रहे हैं कितने सुंदर हैं। तो ये एकदम सुंदर, सरल, सौम्य, दिख, जिसको देखते ही आनंद आ जाए तो वह भुवनेश्वरी देवी हैं। इनका जो ध्यान है, जो इनके स्वरूप की चर्चा करते हैं, जब भी हम कोई भी पूजन करते हैं तो सबसे पहले उनके स्वरूप को हम ध्यान करते हैं कि वह किस स्वरूप में है। तो इनका और उसके जो श्लोक दिए रहते हैं तो उसी को हम लोग बोलते हैं। तो इनका ध्यान क्या है? इनका ध्यान है बाल रवि उद्धत दीन द्युति मिंदु किरीटाम तुम कुचाम नयन त्रय संयुक्ताम स्मरेन मुखी वरदा कुशा कुशा पाशा भित्ति कराम प्रभजेभ्य भुवनेश्वरीम। क्या है पहला? बाल रवि उद्धादिन द्युति। बाल रवि उद्धाद्युतिन का मतलब क्या हो जाता है? वह जो बाल रवि जो अभी अभी जन्म लिया है सूर्य, उसकी जो आभा किरण है उनकी तरह ही इनकी आभा किरण है। सूर्य की पहली किरण होती है उस तरह की होती है, यानी कि हल्का हल्का इसमें लालिमा नहीं है। वो पहली किरण जो अरुणाभ की तरह होती है, हल्की हल्की ला, लालिमा लिए हुए, उसी तरह इनका रंग होता है। यह पहले सूर्योदय के प्रकाश की तरह इनका रंग होता है। और वह जो प्रथम प्रकाश रंग होता है वह क्या होता है, राजा की तरह सूर्य जग कर आता है, तो वह रजोगुनी होता है, राज करने वाला, साम्राज्य करने वाला गुण। इसीलिए देखिए ये पूरे रानी की तरह समृद्धि है।
यह राज करने वाली ऊर्जा इससे मिलती है। सृष्टि में राज करने वाली ऊर्जा, इनका ध्यान ही है प्रथम। उसके बाद है दूसरा शब्द क्या है, ये दिख गया सभी को खूबसूरती। दूसरा शब्द है इनका मिंदु किरीटाम। मिंदु किरीटाम का मतलब क्या होता है? सर पर चंद्रमा धारण करने वाली। ये देखो, जो चंद्रमा धारण करने का मतलब क्या होता है, मुकुट के रूप में जो ये चंद्रमा धारण की हुई है, तो इसका मतलब क्या हुआ, सूर्य आ गया, सूर्य की तरह कांति आ गई। पहला ग्रह सूर्य का आ गया। दूसरा सोम, चंद्रमा क्या हो गया, दूसरा ग्रह, जो सूर्य और चांद यही दो मूल ग्रह हैं, दोनों ग्रह की स्वामिनी है, दोनों ग्रहों को इन्होंने, दोनों ग्रह की ऊर्जा इनसे मिलती है। तो दूसरा ग्रह क्या हो गया, चंद्रमा। चंद्रमा किसका प्रतीक है, सोम का। सोम का प्रतीक, सोम क्या काम क्या है, वह जगत का पालन करने वाला है, वह पोषण करने वाला है। वह चंद्रमा में देखते हैं कि जब शरद पूर्णिमा के दिन खीर में उनकी ऊर्जा लेकर हम खाते हैं तो निरोगी काया होती है, यानी वह हमारे शरीर का पोषण और निरोगी करता है, यानी हीलिंग पावर आपको इनसे मिलता है। जैसे ही आप इसका ध्यान करते हैं तो आपके अंदर के हीलिंग पावर जागृत हो जाते हैं और आप दुनिया को चिकित्सा कर सकते हैं, खुद के शरीर को भी निरोगी रख सकते हैं और दूसरे के शरीर को भी आप निरोगी कर सकते हैं। उसके बाद है शब्द तुंग कुंचा। तुंग कुंचा का मतलब क्या है? आप लोगों ने ध्यान दिया है कि जितनी भी देवियां होती हैं उनका वक्ष बहुत सुडौल, बहुत सुंदर होता है। तो ये सुंदर और सुडौल वक्ष का मतलब क्या है? क्या एक स्त्री के सौंदर्य को यह दिखा रहा है कि एक स्त्री के सौंदर्य को देखना है? नहीं, इसका मतलब है उन्नत वक्ष का, किसी भी स्त्री के उन्नत वक्ष को दिखाने का मतलब होता है कि वह दुग्ध से भरा हुआ है, उसमें पालन पोषण की क्षमता है। वक्ष का, स्त्री वक्ष का काम है शिशु के लिए आहार उपलब्ध कराना, यानी सृजन करना और सृजन को फिर आगे भी पोषण देना। तो यह देवी जो है तुंग कुंचा, यानी कि वह उन्नत पक्ष वाली पालन पोषण की उच्चतम शक्ति से परिपूर्ण है। क्योंकि वह भुवनेश्वरी है, भुवन की मालकिन है और भूमि, उसमें भूमि भी आता है और भूमि में क्या होता है? भूमि में अनाज, भोजन, पोषण की शक्ति होती है। तो इनके द्वारा वह ऊर्जा भी कभी भी घर में आपको भोजन की कमी नहीं होगी। उसके बाद है नयन त्रय मुक्ताम। नयन त्रय मुक्ताम का मतलब क्या हो गया? इनके आँखों को देखिए, सुंदर आँखें जो हैं, ये त्रिनेत्र का है। और त्रिनेत्र का अर्थ हो गया त्रि त्रि का हम लोगों ने त्रिपुरा के समय भी त्रि का देखा था क्या होता है किन किन शक्तियों का, महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती, इच्छा, ज्ञान, क्रिया, सूर्य, चंद्रमा, अग्नि, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, वो सारी ऊर्जाएँ जहाँ भी त्रिनेत्र जहाँ दिख, हर देवी देवताओं में, हर ऊर्जा में त्रिनेत्र होते हैं। और त्रिनेत्र का प्रतीक है कि तीनों गुणों को समवेत करने वाली तीन गुण कौन से हैं, त्रिगुण कौन से हैं व्यक्ति के? तमोगुण, रजोगुण और सतोगुण। तो इन तीनों गुणों के तेज को बैलेंस करने वाली ऊर्जा होती है। जो कोई भी दस महाविद्या हो, कोई ईश्वरीय शक्ति हो, कोई दैवीय ऊर्जा हो, वह त्रिगुणात्मक होती है। वह त्रिनयनों वाली होती है, यानी तीनों नयनों से त्रिगुणों को संतुलित करती है। इच्छा, ज्ञान, क्रिया को, आपकी इच्छा को बैलेंस करती है, आपको सही ज्ञान देती है और तब आप सही क्रिया कर कर आप उसकी प्राप्ति करते हैं। ठीक है? उसके बाद है अस्मृ मुखीम, मतलब सुंदर मुख वाली, जिनके चेहरे पर हमेशा हास्य हो। दस महाविद्या में दो कुल होता है, कई जगह तीन कुल की भी बात करते हैं। तो एक सौम्य कुल होता है, एक काली कुल, एक उग्र काली कुल, इस तरह तीन में भी भागते भाग में बांटते हैं। और सामान्यतः दो भाग में बांटते हैं, श्री कुल और काली कुल। श्री कुल को सौम्य कुल की देवी कहते हैं। तो सौम्य कुल की जो देवियाँ होंगी उनका चेहरा ऐसे बिल्कुल शांत, स्थिर, अहिंसक, कोई क्रोध नहीं, कोई आक्रोश नहीं, ऐसे भी। तो ये भी श्री कुल की, सौम्य कुल की देवी है, तो इन्हें। उसके बाद आप देखिए भगवती के चार हाथ हैं और चार हाथ में एक हाथ में अंकुश है, एक हाथ में पाश है, एक हाथ में अभय की मुद्रा में है और एक हाथ वरदान देने की मुद्रा में है। तो ये क्या है, इनके चारों भाव क्या है? पाश क्या कहता है, जो पाश यहाँ पर हाथ में बंधन बांधने वाला, तो ऐसा लगता है जैसे वो हमें बांधेंगी। तो बांधने का अर्थ क्या होता है? व्यक्ति हमेशा किसी शक्ति के बल के, सुंदर बल के बंधन में रहेगा तो वह क्या होगा, सही दिशा में आगे बढ़ेगा। तो यही पाश है उनके सद्गुणों से बांधने का पास। यह ऊर्जा हमें सद्गुणों के बंधन में, अनुशासन में बाँध कर रखती है और हमें सही दिशा देती है। अंकुश का काम क्या है? बुरे मार्ग से रोकना। दोनों ही वही है कि सद्गुणों में बाँध कर रखना और आप पर अंकुश रखना, यानी कि आप सत्कर्म की ओर बढ़ें और बुरे कर्म की ओर, जो सम, असामाजिक कर्म है, जो समाज में मान्यता प्राप्त नहीं है, वैसे कर्मों की ओर कदम बढ़ाने से पहले ही यह ऊर्जा आपको रोक लेती है। और फिर वर मुद्रा आपको ऐश्वर्य देती है, आपको धन संपत्ति समृद्धि देती है और अभय मुद्रा यानी कि आपको क्षमा करती है। यदि किसी भी प्रकार से आप कुछ गड़बड़ी कर दिए तो वह क्षमा भी कर देती है। तो इस प्रकार से आप देखें कि इसमें भी जो हमने महाकाली में देखा, जो हमने तारा में देखा, जो हमने त्रिपुरा में देखा, वही इनमें भी सूर्य है, सूर्य का प्रकाश है, इनमें भी चंद्र का प्रकाश है, इनमें भी मोक्ष की देने के गुण है, इनमें भी क्षमा के गुण है, इनमें भी समृद्धि देने की ऊर्जा है। तो हम इस तरह देखिए कि जो भी विद्या हो, अगर वह ज्ञान है, विद्या है, तो वह आपको प्रेम देगी, क्षमा देगी, आपको अनुशासन देगी, आपको बुरे मार्गों पर जाने से रोकेगी, वह नौ ग्रहों की ऊर्जा को संतुलित करेगी, संपूर्ण ब्रह्मांड के ऐश्वर्य को आपकी ओर आकर्षित करेगी। चाहे आप किसी का भी ध्यान करें, मिलना आपको समृद्धि है। शर्त यही है कि आपको अपने अंदर के नकारात्मक भाव से मुक्त होकर काम करना पड़ेगा। और अगर मुक्त होकर आप काम नहीं करते हैं तो तब तक आपको साधना करते रहने पड़ेगी जब तक कि उन ऊर्जा का आपके अंदर विकास होकर आपके उन नकारात्मक भावों को समाप्त ना कर दे। दो ही उपाय है, एक या तो आप खुद नकारात्मक भाव को हटाकर उनकी ओर कदम बढ़ाएँ, तब ऐश्वर्य तुरंत मिल जाएगा, तब उनका काम आपकी बुराइयों को हटाने पे नहीं लगेगा, तो सिर्फ़ समृद्धि देने पर लगेगा, तब आपको समृद्धि जल्दी जल्दी मिलेगी। और अगर आप नकारात्मक भाव के साथ जुड़ते हैं तो फिर वह पहले आपके सफ़ाई करेगी, आपका शोधन करेगी, और तब आपका पात्र जब तैयार हो जाएगा तब आपको देगी। कचरे के डब्बे में कोई समृद्धि नहीं रखता। कचरे के डब्बे में आप अपने सोना चांदी रुपया पैसा नहीं रखते हैं, तो फिर देवी भी आपके कचरे रूपी डब्बा में अपनी समृद्धि, अपने ऐश्वर्य को नहीं रखेगी। वह भी आपके शरीर में आपके कचरे रूपी पात्र हैं, आप उनके लिए एक पात्र हैं, आप उनके लिए एक शरीर जो है आपका उनका पात्र है। जिस तरीके से हम लोगों का पात्र कलश होता है, बैंक होता है, अलमीरा होता है, तो हम लोग उसमें अपनी संपत्ति रखते हैं, धन रखते हैं। उसी प्रकार से हम लोग ईश्वर के पात्र हैं, उनके हम लोग कलश हैं। और अगर हम कलश हमारा, उनका कलश गंदा रहेगा तो जब तक साफ नहीं हो जाएगा, चमकदार नहीं हो जाएगा, तब तक वो उसमें अपनी संपत्ति, अपने ऐश्वर्य को नहीं रखेंगे। तो या तो कलश उनके पास जाए तो खुद चमकदार बनकर जाए, तो खुद चमकदार बनकर जाएगा तो तुरंत उसमें संपत्ति वो रखने के लिए तैयार हो जाएँगी, ऐश्वर्य रखने के लिए तैयार हो जाएँगी, तो जल्दी से ऐश्वर्य मिलेगा, जो आपकी इच्छाएँ होंगी वो जल्दी से मिलेगा। और अगर आप तैयार होके नहीं जाएँगे तो वो उनको जब फुर्सत मिलेगा तब आपको मलेंगी, तब आपको रगड़ा जाएगा, तब आपके लिए वो जो सर्फ लाया जाएगा, साबुन लाया जाएगा, फिर रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के वो साफ करेंगी और उनके मनोनुकूल पात्र जब बन जाएगा तब वो अपनी समृद्धि को उसमें रखेंगी। तो यह आपको ध्यान देना है कि हम पात्र बनकर जाएँ तो बहुत बढ़िया, और पात्र नहीं बनकर जाते हैं तो भी वहाँ जाएँ, उनके पास जाएँ और पात्र उनके द्वारा पात्र बनाए जाने तक हम वहाँ टिकें, है ना। अब लोहे के दुकान में हम लोहा दे दिए कढ़ाई बनाने के लिए, तो वह तब तक लोहार पीटता रहेगा जब तक कोई वो सेप ना ले ले। तो उस बीच में अगर वो लोहा भाग गया तो आधे अधूरे सेप में रह जाएगा, यूजलेस रह जाएगा, ना इधर का रहेगा ना उधर का रहेगा।
ठीक है, क्योंकि उसकी कटिंग सटिंग तो हो गई रहेगी, लेकिन वो तपाया नहीं गया रहेगा, उसका शेप नहीं बना रहेगा। तो अगर आप साधना के क्षेत्र में आते हैं, मैं बार बार बोलती हूँ कि अगर आप साधना के क्षेत्र में, अध्यात्म के क्षेत्र में आना चाहते हैं तो आप वहाँ पर अपनी पात्रता बनाएँ, बनाने की कोशिश करते रहें और नहीं बनता है तो टिके रहें कम से कम। टिके रहेंगे तो तपा तपा के, तपा तपा के, तपा तपा के वह ऊर्जा आपको तैयार कर लेगी। और अगर आप नहीं कर सकते, भयभीत होते हैं, नहीं होते हैं, तो आप अपने घर के देवी देवताओं को, अपने घर की मूर्तियों को, अपने घर की वैसी सारी चीजों को समेट कर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। आधे अधूरे मन से कहीं भी रहेंगे तो ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे, तो उन सबको प्रवाहित कर दें और खूब भोग करें संसार की, मजे करें। अरे इस जन्म में मजे ले लो, फिर तो चौरासी लाख योनि के बाद फिर तो जन्म मिलेगा ही मिलेगा, फिर उस बार कर लेंगे साधना। जरूरी क्या है अभी साधना करने की, ठीक है। तो अभी एक मजे ले लो। अब उधर भी अगरबत्ती जला रहे हैं और उधर दूध भी जला रहे हैं, दोनों ही चीज में दिक्कत होगी, तो एक चीज अपना लेना है और मजे करें, कोई रोक नहीं है, खूब मजे करें, खूब मजे करें, खूब मजे करें, छोड़ें इन सब चीजों को। और इन सब चीजों में आना है तो फिर थोड़ी स्थिरता, थोड़ी सात्विकता, थोड़े से भाव विचार, थोड़े उनके साथ बैठने की प्रवृत्ति, थोड़ा उन पर विश्वास, थोड़ा उन पर समर्पण करना। और वह उन पर है कौन, इस पर पहले भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं कि वह आपका आत्मचेतना है, आपके अंदर की ऊर्जा है, बाहर कुछ भी नहीं है, वह आप हैं। मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, आप ही वो हैं, आप ही वह ऊर्जा है। यही पूरा शरीर आप ही का, आप ही का यही अंग है, यहाँ अंग है, यहाँ इंग है, पूरे शरीर में आप ही की मातृका है। और वही मातृका कैसे बीज मंत्र बनती है, उसी मातृका से बनती है, कहीं अलग से कुछ भी नहीं होता है। बस आपको समझना है कि कैसे उसी मातृका से, तो आप ही की ऊर्जा से वो बनी है, कहीं नई जगह से नहीं बनी है। तो थोड़ा सा आपको अवेयर रहना पड़ेगा, थोड़ा सा आप समझेंगे कि मेरी ऊर्जा ऐसे व्यर्थ ना जाए, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए, आपका जो सूर्य और आकाश तत्व आपके गले पर है, वहाँ से ह लिया गया है। आपके संपूर्ण शरीर में ताप है, अग्नि तत्व है, र लिया गया है। आपके बाएँ नेत्र पर ई है और अर्ध चंद्राकार आपके आज्ञा चक्र पर है और इन चारों वर्गों के, वर्णों के मिलने से हिरिंग शब्द बना है और ये हिरिंग भुवनेश्वरी का मंत्र है। तो ये सब आप ही की तो ऊर्जा है, कहाँ अलग से कुछ भी है। तो ये थोड़ा सा समझेंगे सारे को तो आप ही की ऊर्जा से निर्मित ये सारी ऊर्जाएँ हैं, अलग से कुछ भी नहीं है। तो आपको बस समझना है कि ये मेरी ही ऊर्जा है, कुछ ना जाने, कुछ ना समझें, लेकिन इतना समझ लें आप कि यह आपकी अपनी ऊर्जा है और हमें अपनी ऊर्जा को निरर्थक, बेमतलब इधर से उधर नहीं बहने देना। ध्यान तो एक सिर्फ साधन है, एक माध्यम है। अभी हम ध्यान करेंगे तो हम अपनी ऊर्जा को जागृत कर लेंगे, लेकिन वो जागृत ऊर्जा रहेगा कहाँ, टिकेगा कहाँ, पात्र कहाँ? और सब जो ऊर्जाओं का मेल है, ये जो ऊर्जाओं का समावेश है, इनको समझना है हमें। हाँ? क्लियर है सभी लोगों को? भुवनेश्वरी समझ में बात आ गई कि भुवनेश्वरी क्या है? भुवनेश्वरी आपके मूल आधार हैं, आपके आधार तत्व हैं। तो आपके आधार तत्व से आपको अभी मिलन करना है। आपको खुद अपने अंदर भुवनेश्वरी की ऊर्जा को देखना है। आपको आप ही का आकाश तत्व है, आप ही के नेत्र के तत्व हैं, आपके दोनों नेत्र हैं, आपका आकाश तत्व है, आपका आज्ञा चक्र की ऊर्जा है और ये मिलकर आपकी भुवनेश्वरी की ऊर्जा निर्मित होती है। तो अब हम लोग ध्यान के लिए तैयार हो जाएँ, ध्यान कर लें थोड़ा। ध्यान करने में मजा आता है क्या आप लोगों को? बोर तो नहीं होते ध्यान होने करने में? को बोरियत होती है तो बताइए। चलिए ठीक है, तो फिर ध्यान करते हैं। ध्यान करके अपने आप को भुवने भुवनेश्वरी ऊर्जा में बदल लेना है।